एक बार फिर आपका G News Portal में स्वागत है। और ये लालसोट सवाई माधोपुर से कोटा का मेगा हाईवे है और अभी हम जुआड़ से आपको लाइव दिखाकर जैसे ही सवाई माधोपुर की तरफ वापस आ रहे थे तो वापस आते टाइम ये जो थड़ी है, इस थड़ी पे हमें लोगों ने रोका और रोककर फिर वही समस्या यहाँ जो हमने जुआड़ में दिखाई है, वही जो ये मूई ग्राम पंचायत है वहाँ जाने का मुख्य रास्ता है और ग्रामीणों ने फिर यहाँ पर रोककर हमें इनकी समस्या बताई है। सबसे पहले तो G News Portal में आप सभी ग्रामवासियों का स्वागत है और क्या समस्या है ज़रा हमारे दर्शकों को बताएं।
हाँ सर, ये
ये रास्ता सही नहीं है।
हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं तो इसे रास्ते में
रास्ता सही नहीं है, इसमें मेन रास्ता है, चौथ माता आके जाता है, पैदल यात्री जाते हैं, बच्चे भी आते हैं पढ़ने,
मेन रास्ता है से बाबा रामदेव जी तक का पैदल यात्री में जाओ से, बाबा अड्डा जी के जाओ जी, छोट माता के जाओ जी।
ये रास्ता मूई जा रहा है, सीधा
हाँ
टोंक निकलता है ये डायरेक्ट, मुई नहीं जा
मूई नहीं जा रहा।
जा रहा है मोई मोर जा रहा है।
रहा, मुई होते हुए
ये ग्राम पंचायत मुख्यालय पर जो मुख्य रास्ता है वो रास्ता है और इस रास्ते की दशा आप G News Portal पर सीधा लाइव देख रहे हैं। और ये आगे जाकर आगे जाने लायक काबिल नहीं बताया जा रहा है, जाने के काबिल कि आदमी पैदल तो जा ही नहीं सकता।
बच्चे भी आते हैं,
और बच्चे स्कूल वगैरह आते जाते हैं, हालांकि अभी स्कूल खुलेंगे 2 अगस्त से, लेकिन फिर भी रास्ता बिल्कुल ग्राम पंचायत लेवल का नहीं है।
2 किलोमीटर का रास्ता है कच्चा, फिर आगे तो सीसी रोड आ जाए इसमें।
पता नहीं ग्राम पंचायतों में इतना बजट होने के बावजूद विकास से कोसों दूर क्यों हैं। और इन्हीं समस्याओं से लेकर आज आप अनछुए पहलू पर विशेष चर्चा रहेगी। जो मूई ग्राम पंचायत है उसके जुआड़ गांव में भी आपने देखा कि यहाँ के जो हालात हैं वो आदर्श ग्राम के काबिल तो क्या, एक पिछड़ी ग्राम पंचायत ज़रूर हम कह सकते हैं। अतिरिक्त बजट आने के बावजूद हालात दयनीय हैं और ये रास्ता यहाँ से बिल्कुल क्लोज़ है, आगे पैदल, दुपहिया वाहन या अन्य किसी प्रकार से आने जाने में काफ़ी तकलीफ़ होती है।
पैदल भी बारी बारी हो रही है
पूरा रास्ता है ऐसे,
जब बरसात हो जाएगी तो ये रास्ता बिल्कुल 1.5-2 किलोमीटर तक पूरा रास्ता क्लोज हो जाएगा और यहाँ से निकल पाना काफ़ी मुश्किल भरा रास्ता है।
ये 1.5 किलोमीटर ये जो हाल चाहिए
बच्चे भी स्कूल में हैं।
यह है मूई ग्राम पंचायत में जाने का मुख्य रास्ता
पूरा रास्ता ऐसा है।
जुआड़ से।
और जुआड़ के हाल मैंने अभी आपको बिल्कुल लाइव दिखाए हैं। अब इस वक्त तो कुछ भी कह पाना संभव नहीं है। मैं जो मूई के सरपंच थे रामजी लाल जी अखंड, उनके यहाँ भी गया था, लेकिन पहले तो उन्होंने बात करके मुझे घर बुला लिया, लेकिन स्विच ऑफ करके घर से गायब हो गए। शाम को अनछुए पहलू में कोशिश करते हैं उनसे संपर्क साधने की। G News Portal पर बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।